नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? आज की कक्षा में थंबनेल में जैसा कि आपको बड़ा सा लिखा हुआ है और ये जानबूझकर हमने पीटीआई इतना बड़ा लिखा है। सेकंड ग्रेड का जो पीटीआई का जो एग्जाम हुआ था और उस एग्जाम में जो भारतीय संविधान और राजव्यवस्था तथा आईआर विशेष रूप से अंतर्राष्ट्रीय संगठन के संदर्भ में जो प्रश्न आए थे, वो प्रश्न हम सबको एक बार फिर से विचार करने की ओर हमारा ध्यान आकर्षित हो रहा है कि भारतीय संविधान और राजव्यवस्था के प्रश्नों की अब प्रकृति बदल चुकी है। कुछ दिन पहले जो PTI 2nd Grade का जो एग्जाम हुआ, हालांकि मुझे इन प्रश्नों के हल का वीडियो कभी का ला देना था, लेकिन स्कूल व्याख्याता के वीडियो रिकॉर्ड कर ऐप में अपलोड करने की व्यस्तता के कारण यह कक्षा इतनी लेट हो पाई। खैर, आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण सबक सीखेंगे इन प्रश्नों के माध्यम से। आगामी जितनी भी भर्तियां आने वाली है, जितने भी अभ्यर्थी इसके एग्जाम देने वाले किसी भी वैकेंसी के, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि इन प्रश्नों को ध्यान से देखें और आप जानें कि भारतीय संविधान और राजव्यवस्था के प्रश्नों की प्रकृति अब किस प्रकार से बदल चुकी है। अब वो सीधे-सीधे प्रश्न नहीं आ रहे हैं, अब आर्टिकल के भीतर आप लोगों को धाराएं पूछी जा रही है, उन सबको याद करना होगा। और इस थंबनेल में एक और बात है कि ऐसे प्रश्न जो आपको सोचने को मजबूर कर रहे हैं, आखिर कैसे प्रश्न आए थे। I am 25 प्रश्नों के बारे में चर्चा करते हैं, उनका सॉल्यूशन भी करते हैं, उनको हल भी करते हैं हम लोग, और जानते हैं कि ऐसे प्रश्नों को कैसे हल करना चाहिए, या इनके लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज जो अंत में हम आप लोगों के साथ में चर्चा करेंगे कि ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए क्या पढ़ना चाहिए, आखिर इन प्रश्नों का तोड़ क्या है। हम तैयारी करने वाले अभ्यर्थी हैं, हम पढ़ने और पढ़ाने वाले हैं, हमका हमारा प्रयास हमेशा होना चाहिए कि बेहतर से बेहतर तैयारी करके जाएं, चाहे प्रश्न किसी भी प्रकार के आए। आइए इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम आगे बढ़ते हैं। लेकिन कक्षा को शुरू करने से पहले आप यदि स्कूल व्याख्याता, स्कूल लेक्चरर, पॉलिटिकल साइंस से तैयारी कर रहे हैं या भारतीय संविधान और राजव्यवस्था की रुचि रखते हैं या उसकी आप लोगों को तैयारी करनी है, तो हमारे mobile app political academy polity with curiosity को आप लोग अवश्य मोबाइल प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड करें और वहां जाकर आप बहुत सी कक्षाएं देख सकते हैं, विशेष रूप से स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान के संदर्भ में। आइए अब हम एक एक प्रश्न की चर्चा करते हैं, बड़ी गहराई से इस कक्षा में अंत तक बने रहें और जानें कि प्रश्नों की प्रकृति कैसे बदल रही है, आपको अब पढ़ते समय किन बातों का ध्यान रखना है। राज्यपाल के संवैधानिक प्रावधानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, अनुच्छेद 153 के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। यह बात एकदम सही है, आर्टिकल 153 में इस बात का स्पष्टतः उल्लेख है, क्योंकि आप जानते हैं कि अनुच्छेद 152 में राज्य की परिभाषा है और वहीं से राज्य के प्रावधान प्रारंभ होते हैं राज्य की कार्यपालिका के संदर्भ में। परंतु अनुच्छेद 153 की कोई बात एक ही व्यक्ति को दो या अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल नियुक्त किए जाने से निवृत्त नहीं करेगा। आप लोग जानते हैं कि सातवें संविधान संशोधन 1956 जो कि राज्य पुनर्गठन अधिनियम आयोग की सिफारिश के तहत किया गया और भारत में 14 राज्यों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया गया। एबीसीडी की जो श्रेणियां थी संविधान के भाग, एबीसीडी की जो श्रेणियां थी संविधान के अंतर्गत 6, 7 और 8 और 9, इनमें से केवल 6 और 8 की जो भाग था उनको रखा गया राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। बाकी जो बाहरी अर्जित जो प्रदेश थे और जो 20 श्रेणी के अंतर्गत जो देसी रियासतों के जो प्रावधान था उनको समाप्त किया गया। उसी समय सातवें संविधान संशोधन 1956 के तहत यह प्रावधान किया गया कि एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। तो बिल्कुल यह बात अनुच्छेद एक सौ तिरपन में स्पष्टता लिखी हुई है, तो यह कथन भी बिल्कुल सही है। अगला अनुच्छेद एक सौ छप्पन दो, वन फिफ्टी सिक्स टू के अनुसार राज्यपाल राष्ट्रपति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा त्याग सकता है, अर्थात राज्यपाल अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है। यह बात भी बिल्कुल सही है, तीनों कथन सही है। लेकिन आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि यहां एक सौ छप्पन दो दे रखा है, यदि यहां एक सौ छप्पन एक हो जाता और यही बात लिखी हुई होती तो यह कथन गलत हो जाता। कितना बारीकी से ध्यान रखना होता है। अनुच्छेद एक सौ छप्पन एक में इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं, यानी कि राज्यपाल का कार्यकाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, कभी भी उनको पद से हटाया जा सकता है। संविधान के किसी भी अनुच्छेद में राज्यपाल को हटाने के आधारों का उल्लेख नहीं है। आप जानते हैं कि राज्यपाल केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करते हैं, वो केंद्र सरकार के अभिकर्ता के रूप में कार्य करते हैं और वो राष्ट्रपति के द्वारा ही नियुक्त होते हैं, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर बने रहते हैं। तो अनुच्छेद एक सौ छप्पन एक में इस बात का उल्लेख है और अनुच्छेद एक सौ छप्पन दो में इस बात का उल्लेख है कि राज्यपाल राष्ट्रपति को अपना क्या दे सकते हैं, त्यागपत्र दे सकते हैं। लेकिन यहां अनुच्छेद एक सौ छप्पन तीन भी होता तो भी यह कथन गलत हो जाता। अनुच्छेद एक सौ छप्पन तीन में क्या है? अनुच्छेद एक सौ छप्पन तीन में इस बात का उल्लेख है कि राज्यपाल पद ग्रहण की तिथि से, पद ग्रहण की तिथि से पांच वर्ष तक अपने पद पर बने रह-, रहेंगे। यानी कि राज्यपाल का कार्यकाल पद ग्रहण की तिथि से पांच वर्ष तक होता है। इस बात का उल्लेख अनुच्छेद एक सौ छप्पन तीन में है। आप सोच रहे होंगे तो फिर राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है? राज्यपाल के कार्यकाल के संदर्भ में एकदम सटीक उत्तर तो यह है कि उसका कोई निश्चित कार्यकाल नहीं होता, वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं। दूसरा, वो कभी भी अपने पद से त्यागपत्र दे सकते हैं। यदि उनको हटाया नहीं जाता है, यदि वो अपना त्यागपत्र नहीं देते हैं, तो ऐसी स्थिति में पद ग्रहण की तिथि से पांच वर्ष तक वो अपने पद पर बने रहते हैं। तो इस प्रकार के प्रश्न आजकल आने लग गए हैं। आपको आर्टिकल के भीतर भी क्या चीजें हैं वो ध्यान में होनी चाहिए। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा एक, दो और तीन, यानी कि सभी कथन इसमें आपके क्या है, सत्य है। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अनुच्छेद 199 वन के उपखंड क, देखिए अनुच्छेद के भीतर धारा और उसके भीतर भी फिर क से उपखंड च में विनिर्दिष्ट किसी विषय के लिए उपबंध करने वाला विधेयक या संशोधन राज्यपाल की सिफारिश से ही पुनः स्थापित या प्रस्तावित किया जा सकता है। अर्थात धन विधेयक, वित्त विधेयक भी दो प्रकार के होते हैं। प्रथम श्रेणी के जो वित्त विधेयक और जो धन विधेयक हैं वो राज्यपाल की अनुमति के बाद ही विधानसभा में रखे जाते हैं। एक तो ये बात है। दूसरा, परंतु किसी कर के घटाने या उसके उत्साधन के लिए उपबंध करने वाले किसी संशोधन के प्रस्ताव के लिए इस खंड के अधीन राज्यपाल की सिफारिश की अपेक्षा नहीं है। ये दोनों कथन सही है और ये दोनों कथन सही है और ये दोनों कथन जो बातें लिख रखी है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 207 में इस बात का उल्लेख है। अनुच्छेद 207 में ये दोनों बातें लिखी हुई है, जैसे कि जैसे लिख रखी है हूबहू यहां पर इसको यहां पर आर्टिकल से जैसी कि जैसी अनुच्छेद 207 में दोनों बातें लिखी गई, यहीं पर इनको कॉपी पेस्ट किया गया है। इसका मतलब कॉन्स्टिट्यूशन की प्रत्येक शब्दावली, शब्द टू शब्द जिसको हम कहते हैं, आपको याद करना होगा। इन प्रश्नों के उत्तर देने के लिए आपको क्या पढ़ना होगा उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि कथन एक व दोनों कथन इसमें क्या है, सही है। चलिए अगला प्रश्न, राजस्थान लोक सेवा आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर चर्चा कीजिए, विचार कीजिए। संघ लोक सेवा आयोग के पूर्व सदस्य श्री एस सी त्रिपाठी की नियुक्ति उन्नीस सौ बावन में अध्यक्ष के रूप में की गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य रहे थे एस सी त्रिपाठी, लेकिन यहां क्या दे रखा है उन्नीस सौ बावन, जो कि पूर्णतः गलत है। इनकी जो है नियुक्ति हुई थी 1950 में और उन्नीस सौ इक्यावन तक ये आरपीएससी के अध्यक्ष रहे थे। यदि डेट की हम बात करें तो 28 जुलाई से 28 जुलाई 1950 से लगाकर यहां पर जो है 7 जुलाई 7 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन तक आरपीसी के राजस्थान लोकसेवा आयोग के अध्यक्ष रहे थे। लेकिन केवल यह प्रश्न किसके कारण गलत हो रहा है, 1952 के कारण। यदि यहां पर 1950 लिखा होता तो यह प्रश्न सही होता। क्या इतनी बारीकी से आप लोग ध्यान देते हैं पढ़ते समय? क्या तथ्यों को इतनी गहराई से आप लोग अध्ययन करते हैं? आपका उत्तर यदि है नहीं तो अब गहराई से अध्ययन करना प्रारंभ कर दीजिए। तो यह कथन हो गया आप लोगों के गलत। आयोग के कार्यों को नियमित करने के उद्देश्य से राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति द्वारा राजस्थान लोक सेवा आयोग नियम उन्नीस सौ इक्यावन और राजस्थान लोक सेवा आयोग नियम उन्नीस सौ इक्यावन पारित किए गए, यानी कि सेवा शर्तों के संबंध में नियम और कार्यों की सीमा के संदर्भ में नियम उन्नीस सौ इक्यावन में पारित किए गए। बहुत ध्यान से सुनना इस बात को। राजस्थान लोक सेवा आयोग सेवा शर्त नियम उन्नीस सौ इक्यावन, राजस्थान लोक सेवा आयोग कार्य की सीमा नियम उन्नीस सौ इक्यावन पारित किए गए। यह बात यहां तक बिल्कुल सही है।
आप कहोगे फिर दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि यहां राष्ट्रपति नहीं, यहां उस समय राजस्थान में पद हुआ करता था राज्यपाल की जगह राज प्रमुख। आप जानते हैं कि सातवें संविधान संशोधन 1956 के तहत राज प्रमुख के स्थान पर देसी रियासतों में भी राज्यपाल का पद प्रारंभ कर दिया गया था। तो राज्यपाल यहां पर, यहां पर सही आंसर इसका क्या होता? यदि यहां पर राज प्रमुख लिखा होता तो यह कथन बिल्कुल सही होता। देखिए दोनों ही कथन देखिए, दो दो बातें, एक बात सही एक गलत, एक बात सही एक गलत। इतनी गहराई से अध्ययन करना होता है, इतनी गहराई से प्रश्नों को पढ़ना होता है, और यदि आपने इतनी गहराई से प्रश्नों को नहीं पढ़ा है तो ऐसे प्रश्नों को छोड़कर आने में भलाई है। यदि आप लोगों ने यहां टिप्पे मारने की कोशिश करोगे तो आप सोच ही नहीं सकते हो कि दोनों कथन गलत है, और आप ऐसा कभी नहीं करके आओगे एक नंबर को, या तो आपने क्या होगा दोनों सही है, या एक सही है एक गलत है, एक सही है दो गलत है, या दो सही है एक गलत है। अटेंड किया है तो 100% ये प्रश्न आपका गलत ही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन राजस्थान की पंद्रहवीं विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर थे? यह एक ऐसा प्रश्न था जो आपके करने लायक था। यदि यह प्रश्न आपने अटेंड किया है तो इसका मतलब आपका सही होना चाहिए, तो आप बढ़त बना लेंगे, और यदि इसको आपने छोड़ भी दिया तो भी आपके लिए ठीक नहीं है। देखिए कौन सा प्रश्न करने लायक था, यह प्रश्न आप लोगों के लिए करने लायक था, आपको ध्यान होना चाहिए था इसके बारे में। यह प्रश्न आप लोगों के बिल्कुल करने लायक नहीं था, यह प्रश्न बिल्कुल आप लोगों के करने लायक नहीं था, लेकिन यह प्रश्न करने लायक भी था और एकदम आपके सही भी होना चाहिए था। गुलाब चंद कटारिया, प्रद्युमन सिंह चौदहवीं जो विधानसभा थी, और परशुराम जो परशुराम जी जो है सातवीं विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर रहे थे। श्री राजेंद्र पारीक किसी भी विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर नहीं रहे हैं। तो प्रोटेम स्पीकर जैसी किसी भी प्रकार की शब्दावली भारतीय संविधान में नहीं है। सदस्यों को, नवगठित विधानसभा के सदस्यों को शपथ दिलाने का कार्य होता है राज्यपाल का। राज्यपाल अपने प्रतिनिधि के रूप में प्रोटेम स्पीकर अस्थायी जो है अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं। अगला प्रश्न, राजस्थान के विधानमंडल के किसी सदन का अधिवेशन गठित करने के लिए गणपूर्ति यानी कोरम का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? लीजिए जरा, अभी एक एग्जाम हुआ था, जहां तक मुझे याद आ रहा है अभी आ, ये सही यूआरओ के एग्जाम हुए थे, उस समय संविधान के अनुच्छेद के ऐसे ऐसे प्रश्न दिए कि चाहकर भी गलत नहीं कर सकते हो। एक अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, एक एक सौ इकतालीस, एक चौदह, एक सत्तर, गलत चाहकर भी नहीं हो सकता है। लेकिन यहां देखिए जरा, राजस्थान की विधानसभा के अधिवेशन को गठित करने हेतु गणपूर्ति कितनी चाहिए, यह तो हमें पता है और हम पढ़ते आ रहे हैं कि गणपूर्ति एक बटा दस या दसवां भाग, एक बटा दस या न्यूनतम दस, या तो कम से कम दस सदस्य होने चाहिए या एक बटा दस सदन की कुल सदस्य संख्या, दोनों में से जो अधिक हो। जैसे राजस्थान की विधानसभा की 200 सदस्य संख्या, तो इसका दसवां भाग कितना हो गया, 20 सदस्य कम से कम होने चाहिए।
एक बटा दसवां भाग बीस सदस्य कम से कम होने चाहिए और न्यूनतम कितने? दस। दोनों में से जो अधिक संख्या हो वो होना चाहिए। यह बात तो हमको पता है, लेकिन यह प्रश्न है आर्टिकल, इसका क्या करें? आप आर्टिकल 189 भी यदि ध्यान रख लेते हैं कि इसका उल्लेख 189 में है तो भी आप इस प्रश्न को हल नहीं कर पाएँगे। आपको तो यह पता होना चाहिए कि 189 वन में है, 189 सेकंड में है, 189 थर्ड में है या 185 वन में है। इतनी गहराई से प्रश्नों को पढ़ने के बाद ही आप ऐसे प्रश्नों का उत्तर दे पाते हैं। 189 में इस बात का उल्लेख है कि सदन से कोई भी विधेयक बहुमत से पारित किया जाएगा। यहां बहुमत का मतलब है सदन उपस्थित उपस्थित और मतदान में भाग लेने वालों का केवल बहुमत। और इस प्रकार के साधारण या सामान्यतः विधेयकों पर पीठासीन अधिकारी जो भी है, अध्यक्ष है, सभापति, वो मत का प्रयोग नहीं करेंगे, लेकिन बराबर स्थिति होने पर वो निर्णायक मत दे सकते हैं। इस बात का तो उल्लेख है 189 में। 182 में इस बात का उल्लेख है कि कुछ सदस्यों की रिक्ति के बाद भी सदन का अधिवेशन आहूत करने की शक्ति है, कुछ सदस्यों की रिक्ति होने के बावजूद भी। और इसका सही उत्तर है आपके 189.3 में इस बात का उल्लेख है कि गणपूर्ति है वो एक बटा दस या न्यूनतम दस, दोनों में से जो अधिक हो वो जो है गणपूर्ति रहेगी, कोरम वो रहेगा। 185 में क्या है? अनुच्छेद एक सौ पिचासी वन में इस बात का उल्लेख है कि विधान परिषद, यह किसकी बात है? विधान परिषद, कि विधान परिषद के सभापति और उपसभापति को हटाने का जब प्रस्ताव लाया जाता है तब वो पीठासीन अधिकारी के रूप में कार्य नहीं करेंगे और ऐसी स्थिति में वो निर्णायक मत भी नहीं दे सकते हैं, वो अपने मत का प्रयोग जरूर कर सकते हैं क्योंकि वो सदन के सदस्य होते हैं और मत का प्रयोग करते हैं तो वो प्रथम तो प्रारंभ में ही मत दे सकते हैं, निर्णायक मत नहीं दे सकते। तो इसका उत्तर होगा वन एटी नाइन थ्री। ये प्रश्न भी मुझे लगता है अटेंड नहीं करने लायक था। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा पहली बार गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई थी? पहली बार अध्यादेश जारी करने की शक्ति किसके तहत दी गई? इसका उत्तर होगा 1861 भारत परिषद अधिनियम 1861। अक्सर हम किसी भी एग्जाम में सत्रह का रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ के जाते हैं, उन्नीस सौ अट्ठावन का पढ़ के जाते हैं, 1909, 1919, 1935 और 1947 तक ही सीमित रहते हैं, लेकिन प्रश्न 1861 में से पूछ लिया गया। चलिए, यह प्रश्न भी जिनकी ढंग की तैयारी वही कर सकते हैं, अन्यथा उनको भी छोड़ना था। कांग्रेस के किस अधिवेशन में कार्य समिति को सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ करने के लिए प्राधिकृत किया गया था? यह अच्छा प्रश्न था, यह आप लोगों को आना ही चाहिए था। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर की रावी नदी के तट पर पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में जो अधिवेशन हुआ था उसमें जो है कार्य समिति को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का प्राधिकृत किया गया था। यह बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। 14-15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस कि मध्य रात्रि को संविधान सभा द्वारा सत्ता ग्रहण करने के प्रस्ताव की स्वीकृति के बाद संविधान सभा को राष्ट्रीय झंडा किसने भेंट किया? पंद्रह, चौदह, पंद्रह अगस्त की मध्य रात्रि उन्नीस सौ सैंतालीस को हिंदुस्तान आजाद होता है। हमारी संविधान सभा की विशेष बैठक उस दिन आयोजित की जाती है मध्य रात्रि को, जिस समय जैसे ही देश में बारह बजते हैं, यानी कि हिंदुस्तान आजाद होता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू पंडित जवाहरलाल नेहरू ने तत्कालीन प्रधानमंत्री ने अपना बड़ा प्रसिद्ध भाषण दिया जिसका नाम है tryst with destiny, tryst tryst with destiny या भाग्यवधु से चिर प्रतीक्षित भेंट, पंडित जवाहरलाल नेहरू के प्रसिद्ध भाषणों में से वो है। उस भाषण के बाद शपथ ली जाती है और उस शपथ के बाद में किसके द्वारा प्रश्न पूछा गया है कि संविधान सभा को राष्ट्रीय झंडा भेंट किया जाता है? आप कहोगे ये क्या प्रश्न है और ऐसे ऐसे प्रश्नों के उत्तर कहां मिलेंगे? ये भी बताएंगे कि इस प्रश्न का उत्तर कहां है, लेकिन पहले इस प्रश्न का उत्तर जान लीजिए। इस प्रश्न का उत्तर है हंसा मेहता। और हंसा मेहता वो झंडा भेंट करने से पहले अपना एक छोटा सा उद्बोधन देती है और वो स्वयं कहती है कि सरोजिनी नायडू जी के अनुपस्थिति में मुझे यह सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि मातृशक्ति की तरफ से, महिलाओं की तरफ से मैं संविधान सभा को इस राष्ट्रीय ध्वज को अर्पित करने का मुझे आज सौभाग्य प्राप्त हुआ है। इसका मतलब यदि सरोजिनी नायडू उस अधिवेशन में उपस्थित रहते हैं तो शायद ध्वज वो देते हैं, लेकिन उनकी अनुपस्थिति में ध्वज किसने दिया? हंसा मेहता ने दिया। आप कहोगे सर ऐसे प्रश्नों के उत्तर कहां मिलेंगे? ऐसे प्रश्नों के उत्तर यदि आपको जानने हैं तो संविधान सभा की बहस आप लोगों को पढ़नी पड़ेगी, जिसकी इतनी बड़ी बड़ी पुस्तकें हैं। और उसके लिए मेरे आदर्श संविधान के विशेषज्ञ डॉक्टर दिनेश जी गहलोत सर के द्वारा एक नई मुहिम प्रारंभ की गई। भारत को आजाद हुए पिचहत्तर वर्ष पूर्ण होने पर संविधान सभा की प्रत्येक बैठक को ठीक पिचहत्तर वर्ष बाद में उसी दिन, उसी अधिवेशन, उसी बैठक की बातचीत, जो कार्यशाला का जो हूबहू चर्चा जो की जाती है, वहां इस प्रश्न का उत्तर आप लोगों को मिल सकता है। मैंने भी इस प्रश्न का उत्तर जानने के बाद, जानने के लिए मैंने सर के वीडियो को देखा और उस वीडियो को देखा, क्योंकि मैंने हालांकि उस सत्र को अटेंड भी किया था कार्यशाला के, लेकिन मैं भूल चुका था कि इसका उत्तर क्या है, तो उसके लिए मैंने वापस उस वीडियो को देखा और उस वीडियो में मुझे इस प्रश्न का उत्तर आसानी से मिल गया। आजकल संविधान सभा की बहस में किस समय क्या हुआ, किसने क्या कहा, इस प्रकार के प्रश्न भी पूछे जाने लग गए हैं। इसलिए आप लोगों को संविधान सभा के संदर्भ में महत्वपूर्ण तथ्य या संपूर्ण भ्रांतियों को यदि दूर करना है तो आपको इस बहस को भी देखना होगा या पढ़ना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह उल्लेखित है कि जब लोकसभा सत्र में नहीं है, यानी कि जब लोकसभा सत्र में नहीं है तो राज्य की संचित निधि में से व्यय के लिए संसद की मंजूरी लंबित रहने तक ऐसे व्ययों की प्राधिकृति स्वीकृति राष्ट्रपति को क्षमता होगी नहीं राष्ट्र। यानी कि देखिए कितना गहरा प्रश्न है। पहली बात तो है कि अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस छप्पन के तहत यदि किसी राज्य का संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है, संवैधानिक तंत्र विफल होने का मतलब केवल संविधान के अनुसार शासन चलना ही नहीं है, यानी भ्रष्टाचार बढ़ गया है, दल बदल अधिक हो गया है, हिंसा हो रही है, राज्य में संविधान के अनुसार व्यवस्थाएं संचालित नहीं हो रही है, इसका मतलब है इसका बहुत बड़ा दायरा है। नेट में एक बार प्रश्न भी पूछ लिया गया। तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत किसी राज्य में यदि राष्ट्रपति शासन लागू है, हमारे राजस्थान में चार बार लागू हो चुका है, ऐसी स्थिति में किसी भी राज्य की संचित निधि से यदि व्यय करना है तो अनुमति कौन देगी? यदि विधानसभा भंग है, विधानसभा को यदि भंग कर दिया गया है तो ऐसी स्थिति में वो कार्य कौन करेगी? या विधानसभा भंग भी नहीं है तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन जब लागू हो जाता तो राज्यों की सभी शक्तियां जो है केंद्र सरकार को प्राप्त हो जाती है। तो ऐसी समय में राज्य सूची, राज्य, राज्य की संचित निधि से धन यदि आपको निकालना है तो लोकसभा अनुमति देगी, लेकिन लोकसभा यदि सत्र में नहीं है तो वो अनुमति किसके द्वारा दी जाएगी? राष्ट्रपति के द्वारा। यहां तक तो बात है ठीक है, यहां तक तो बात ठीक है, ठीक है, राष्ट्रपति कोई बात नहीं, लोकसभा लोकसभा नहीं है तो राष्ट्रपति, हम इस बात को समझ सकते हैं। लेकिन प्रश्न पूछा कि इस बात का उल्लेख किस अनुच्छेद में है, और जरा देखिए एक सौ छप्पन एक में क, एक सौ छप्पन एक ख, एक सौ सत्तावन एक ग, एक तीन सौ सॉरी तीन सौ छप्पन, सॉरी माफी चाहता हूं, तीन सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन, यहां पर तीन सौ छप्पन है, तीन सौ छप्पन एक का क, तीन सौ छप्पन एक का ख, तीन सौ सत्तावन एक का ग और तीन सौ साठ एक का ख। बताइए जरा, यहां सबसे बड़ी दिक्कत है तीन सौ साठ, क्योंकि वित्तीय आपातकाल लगाया जाता है, शाख को खतरा हो तब, तो वित्त से जोड़कर कुछ विद्यार्थियों ने तीन सौ साठ कर दिया तो उनका यह गलत हो गया, क्योंकि विकल्प एकदम क्या है, गलत है। इस प्रश्न का जो उत्तर है वो है तीन सौ सत्तावन एक ग, ये इसका उत्तर है। इसमें हूबहू ये बात लिखी हुई है कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत जो राष्ट्रपति शासन लगता उस समय की बात को यहां से प्रारंभ किया गया है। हूबहू अनुच्छेद तीन सौ सत्तावन एक घ में इस बात का उल्लेख है। यह प्रश्न छोड़ने लायक था, करने लायक नहीं था। आगे बढ़िए। दल परिवर्तन के आधार पर निहरता के बारे में प्रश्नों का विनिश्चय का प्रावधान भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची के निम्नलिखित में से किस पैरे में है? यह तो हम जानते हैं कि बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी के तहत दल बदल को रोकने के लिए दसवीं अनुसूची भारतीय संविधान में जोड़ी गई और इक्यानवे संविधान संशोधन इक्यानवे अमेंडमेंट दो हज़ार तीन के तहत यह प्रावधान किया गया कि जो है मंत्रिपरिषद की सदस्य संख्या को भी निश्चित किया गया, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन किस पैरे में इस बात का उल्लेख है कि यदि कोई दल बदल करता है तो वो मंत्री पद के लिए कब तक अयोग्य घोषित होगा। ये जो पैरा है वो कौन सा पैरा है? पैरा दो में, यानी कि दल बदल की जो अनुसूची उसके पैरा दो में इस बात का उल्लेख है। ठीक से यदि पढ़ा है तो इस प्रश्न को कर सकते थे, अन्यथा यह भी छोड़ने लायक था। संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर के अनुच्छेद एक में वर्णित उद्देश्यों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा ठीक है, नागरिकों के समान अधिकार आत्मनिर्णय के लिए ठीक है, इसके सभी सदस्य सार्वभौम और सम्मान है, इस बात का अनुच्छेद एक में संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्यों में कहीं उल्लेख नहीं है और सभी सदस्य सम्मान है ही नहीं, क्योंकि सुरक्षा परिषद में पाँच देश वीटोधारी है, तो इसका उत्तर हो जाएगा एक व दो, दोनों सत्य हैं। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद में यह उल्लेखित है कि किसी राज्य की मंत्री परिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल सदस्य संख्या राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल सदस्य संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। अभी हमने चर्चा की और सबसे अधिक पूछे जाने वाला प्रश्न है 91 संविधान संशोधन 2003, सबसे अधिक पूछे जाने वाला ये संविधान संशोधन है, सबसे अधिक इसकी चर्चा होती है। दल बदल की जब प्रवृत्ति रुक नहीं रही थी, क्योंकि एमएलए दल बदल क्यों करता था? मंत्री बनने के लिए। तो फिर हमारे देश के शासन चलाने वालों ने सोचा कि न रहेगा बाँस तो न बजेगी बांसुरी, क्योंकि कोई एमएलए या एमपी दल बदल करता है तो जनता और राजनीतिक दल दोनों के साथ में धोखा होता है। तो ऐसी स्थिति में इक्यानवे संविधान संशोधन 2003 वाजपेयी साहब की सरकार के समय एक अमेंडमेंट लेकर आए और दल बदल के प्रावधानों को और कठोर किया गया और यह प्रावधान किया गया कि राज्य की यदि हम बात करें, क्योंकि राज्य के संदर्भ में यह है कि राज्य में जो विधानसभा है, ध्यान रखना विधान परिषद नहीं, विधानसभा की जो कुल सदस्य संख्या है, हम बात कर लेते हैं राजस्थान के 15 प्रतिशत से अधिक मंत्रिपरिषद की सदस्य संख्या नहीं होगी, अर्थात 30 से अधिक मंत्रिपरिषद की सदस्य संख्या नहीं होगी मुख्यमंत्री सहित। मुख्यमंत्री 30 की संख्या में क्या है, उप मुख्यमंत्री भी शामिल है, क्योंकि उप मुख्यमंत्री जैसे किसी शब्द का संविधान में उल्लेख ही नहीं है। यहां तक तो बात ठीक है, यहां तक बात ठीक है, 15 प्रतिशत सारी बातें ठीक है। यहां राज्यों में एक तो ध्यान रखना कि अधिकतम भी निर्धारित है और न्यूनतम किसी राज्य में मंत्रिपरिषद की सदस्य संख्या कितनी होगी, 12। 12 तो कम से कम होनी चाहिए, दोनों में से जो अधिक हो वो लागू होगी, क्योंकि हमारे देश में बहुत सी ऐसी विधानसभा जहां 60 ही सदस्य संख्या है, तो ऐसी स्थिति में 3-4 लोग तो सरकार चला नहीं सकते हैं। यह बात तो ठीक है, हम लोगों को यह पता है, लेकिन जरा विकल्प देखिए, प्रश्न यह है कि यह बात किसमें जोड़ी गई। सीधी सी बात है, इक्यानवे संविधान संशोधन 2003 के तहत जोड़ी गई, तो मूल संविधान में तो यह बात थी नहीं। स्वाभाविक बात है कि यह मंत्रिपरिषद से संबंधित है, इसका मतलब मंत्रिपरिषद वाले आर्टिकल में जोड़ी गई। यहां जो अनुच्छेद दे रखे हैं, दो दे रखे हैं, 165 और 164।
दो 165 है, दो 164 है। तो सबसे पहले तो इनको आपको कम कर लेना चाहिए कि 165 में तो राज्य के महाधिवक्ता का उल्लेख है, इसका मतलब सीधा सा हो गया कि ये दोनों विकल्प तो क्या हो गए, गलत। लेकिन समस्या का समाधान अभी भी हुआ नहीं है। क्यों? क्योंकि 164.5 और 164 एक का को, इन दोनों में से क्या होगा? अब आप जानते हैं कि अनुच्छेद 164 मंत्री परिषद के संदर्भ में है और अनुच्छेद 164 के तहत राष्ट्रपति राज्यपाल सॉरी राज्यपाल मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं और उनको शपथ दिलाते हैं। अनुच्छेद 164 एक में इस बात का उल्लेख है कि राज्यपाल मंत्रियों की नियुक्ति करेंगे और उनको शपथ दिलाएँगे। अब मंत्रियों की नियुक्ति करेंगे तो यहीं पर इस बात को जोड़ा गया, यहीं पर इस बात को जोड़ा गया कि मंत्रियों की कितनी नियुक्ति कर सकते हैं। तब यह बात यहीं पर जोड़ी गई, एक एक क में जोड़ी गई कि आप मंत्रियों की नियुक्ति तो करोगे, लेकिन उस राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक उनकी संख्या मुख्यमंत्री सहित नहीं होनी चाहिए। इतना यदि आप दिमाग लगाते हैं तो सीधा सा आपका उत्तर हो जाएगा 164 वन क, क्योंकि 164 5 में इस बात का उल्लेख है कि मंत्रियों के वेतन भत्तों का निर्धारण राज्य की विधानमंडल करेगी। जब तक राज्य की विधानमंडल ये निर्धारित नहीं कर देती तब तक दूसरी अनुसूची में जो वेतन निर्धारित है वो उनको वेतन मिलेगा। इतना दिमाग लगा सकते हो तो ऐसे प्रश्नों को हाथ डालना चाहिए, नहीं तो बाहर से ही राम राम करके आगे निकल जाना चाहिए। चलिए आगे बढ़िए। राजस्थान में राज्य प्रशासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राजस्थान में शासन सचिवालय की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई, बात बिल्कुल सही है। राज्य में प्रशासन तंत्र की स्थापना हेतु राजस्थान एडमिनिस्ट्रेशन ऑर्डिनेंस उन्नीस सौ उनचास इनकी अध्यादेश जारी किया गया, बिल्कुल ये बात भी सही है, दोनों कथन सही है, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर भी जिनको फैक्ट तथ्य ठीक से ध्यान है वही कर सकते हैं। चलिए राजस्थान के निम्नलिखित पूर्व मुख्य सचिवों पर विचार कीजिए। लगातार ये प्रश्न आ रहे हैं। आपको न केवल देश के राष्ट्रपति बल्कि उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, हाई कोर्ट के न्यायाधीश, इवन आपको मुख्य सचिव भी याद रखने पड़ेंगे। जितने भी आयोग है उनके अध्यक्ष भी आप लोगों को याद रखने पड़ेंगे, याद भी नहीं रखने पड़ेंगे, उनका क्रम भी याद रखना पड़ेगा कि पहले कौन बने और बाद में कौन बने। राजस्थान के मुख्य सचिव की यदि हम बात करें तो बीजी राव उन्नीस सौ तिरपन में बने थे और उसके बाद में सुब्रमण्यम उन्नीस सौ चौपन में बने थे, कृष्णपुरी उन्नीस सौ सत्तावन में और मेहता जो है उन्नीस सौ अट्ठावन में। तो ये इनके बनने का जो है क्या रहा था, क्रम रहा था। इस बात को आप लोगों को ध्यान रखना, तिरपन, चौपन, सत्तावन और अट्ठावन। इस प्रकार से सबसे पहले सी आएगा आप लोगों के, तो सी इसी में है तो सीधा ही आपका कौन सा हो गया, तीसरा सही हो गया, सी ए बी और जो है एक मिनट, सी इसमें ए आ रहा है। एक सेकंड वापस देख लेता हूं मैं इसको थोड़ा सा, प्लीज वेट। बीजी राव तो उन्नीस सौ तिरपन में बने थे, इसमें किसी प्रकार की दो, दो राय नहीं है। और ये उन्नीस सौ चौपन में थे कृष्णपुरी, उन्नीस सौ चौपन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ अट्ठावन। इतने तथ्य और फैक्ट आपको ठीक से पता है तो ऐसे प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं। अब देखिए उन्नीस सौ तिरपन यानी सी पहले और उसके बाद में ए, तो ये आपका सही हो गया। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में ग्राम सभा की परिभाषा का उल्लेख है? एक्चुअली एक पहले एग्जाम हुआ था कुछ वर्ष पहले, मुझे ठीक से याद तो नहीं कौन सा एग्जाम है, उसमें एक प्रश्न पूछा गया था कि ग्राम सभा की परिभाषा निम्न में से किस अनुच्छेद में है। उसमें जो आर्टिकल थे वो थे दो सौ तैंतालीस, दो सौ चौवालीस, दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस ए, दो सौ तैंतालीस बी, इस प्रकार के आर्टिकल थे, दो सौ तैंतालीस छी। तो बहुत से स्टूडेंट्स का यह प्रश्न गलत हुआ क्योंकि अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ए में ग्राम सभा को संवैधानिक दर्जा दिया गया, तो उन्होंने सोचा जहां संवैधानिक दर्जा दे रखा है वहीं ग्राम सभा की परिभाषा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं था। तो स्टूडेंट ने फिर एक बार एग्जाम में प्रश्न आ जाता तो हम याद कर लेते हैं, लेकिन पेपर बनाने वाले तो तू जो है डाल डाल में पात पात वाली बात है। तो ऐसी स्थिति में उन्होंने सबने ये तो याद कर दिया कि भाई परिभाषा है ग्राम सभा की, वो कौन से अनुच्छेद में है, दो सौ तैंतालीस में। अब जरा इस प्रश्न को देखिए, बड़ा आनंद आने वाला इन प्रश्नों को देखकर आपको कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में ग्राम सभा की परिभाषा का उल्लेख है। ये तो ठीक है, लेकिन जरा विकल्प देखिए क्या दे रखे हैं। चारों में दो सौ तैंतालीस है, चारों में दो सौ तैंतालीस है, ठीक से सुन लेना। अब क्या करोगे, फिर इनमें है कि क ख ग या छ, इनमें से किसमें है। अब क ख ग को आसान कर दिया जिसने भी ये पेपर दिया इसके ए बी सी डी, लेकिन अब क्या करोगे। देखिए बड़ी अजीब सी स्थिति है, आपको कितनी गहराई से इन चीजों को पढ़ना चाहिए और कैसे याद रखना चाहिए वो हम सबके लिए चुनौतीपूर्ण कार्य है, लेकिन हमको घबराना नहीं है। आंधी क्या है तूफान मिले, चाहे जितने व्यवधान मिले, बढ़ना ही अपना काम है, बढ़ना ही अपना काम है। हम नई चेतना की धरा, हम अंधेरे में उजियारा, हम उस प्यार के झोंके हैं जो हरले जग का दुख सारा। चलना है पथ पर शूल मिले तो क्या, पथ पर अंगारे जले तो क्या, जीवन में कहां विराम है, बढ़ना ही अपना काम है, बढ़ना ही अपना काम है। पेपर टफ आ रहा है, प्रश्नों की प्रकृति जटिल आ रही है, तो मेरिट कम रहेगी, क्या प्रॉब्लम है? लेकिन एक प्रॉब्लम है, न्यूनतम अंक प्राप्त करना भी जरूरी है, इसके लिए ठीक से पढ़ना जरूरी है। जरा इस बात को समझिए ठीक से। दो सौ तैंतालीस क, ख, ग, ग, ड, छ और छ। इसमें एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और सात शब्दों की परिभाषा है। कितने शब्दों की परिभाषा है? सात शब्दों की यहां पर क्या दे रखी है आप लोगों के परिभाषा दे रखी है। और सबसे पहले जो परिभाषा दे रखी है वो है जिला की। इसको मैं छोड़ रहा हूं। जिला के बाद में मध्य स्तर की याद करने का तरीका बता देता हूं। और यहां हो गया आपके ग्राम, क्योंकि सॉरी ग्राम नहीं, यहां होगा पंचायत। पंचायत एक बार यहीं आप लोगों को रुकना है, यानी कि पंचायत राज संस्थाओं में सबसे ऊपर जिला परिषद, बीच में पंचायत समिति और ग्राम पंचायत। पंचायत तो एक बार इसको कंटिन्यू ऐसे करना है कि जिला, मध्य और पंचायत, ये तीन हो गए। अब हम बात करते हैं कि ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद के अलावा एक और संस्था की बात आती है और वो है ग्राम सभा। क्या है ग्राम सभा? अनुच्छेद 243 ख में इस बात का उल्लेख है, अनुच्छेद 243 ख में। अब जरा नीचे देखिए, ड, च और छ, ये जो है इसमें कहां किसकी चीज है? तो इसमें जो है ड की यदि हम बात करें तो जनसंख्या और ग्राम, जनसंख्या, जनसंख्या यानी जनसंख्या का मतलब क्या है और यहां ग्राम है, यही है, छ नहीं है। इस प्रकार से इनको याद करते हैं तो ऐसे प्रश्नों के उत्तर दिए जा सकते हैं। भारत शासन अधिनियम 1935 की निम्नलिखित में से कौन सी धारा के अंतर्गत गवर्नर जनरल आपातकाल की उद्घोषणा करता है? लीजिए, वर्तमान संविधान के अनुच्छेद याद करें या, या भारत शासन अधिनियम 1935 की वो इतनी सारी धाराएं याद करें। हमें तो वर्तमान संविधान के अनुच्छेद ही बड़े मुश्किल से याद होते हैं और वो भी ऊपर ऊपर से याद कर लेते हैं, लेकिन आजकल प्रश्न उनके भीतर के पूछे जाने लग गए तो वहां तक तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। क्या करना चाहिए? ऐसे प्रश्नों को छोड़कर आना चाहिए, बिल्कुल चिंता नहीं करनी, क्योंकि किसी को भी नहीं आ रहे हैं, आपको कहां चिंता है? हमें तो चिंता है कि हमारा पड़ोसी कर लेता है और हम नहीं कर पाते हैं, तब दिक्कत है। और वो दिक्कत कब आती है? जब आपका साथ वाला ठीक से तैयारी कर रहा है, आप तैयारी नहीं कर रहे। तो तैयारी बेहतर होनी चाहिए। भारतीय शासन अधिनियम 1935 की किस धारा में इस बात का उल्लेख है कि गवर्नर जनरल को आपातकाल की उद्घोषणा करने की शक्ति जो दी गई थी? इस प्रश्न का उत्तर आप लोगों के लिए होगा 102। बिल्कुल 102 में आपातकालीन शक्तियों का उल्लेख है। 102 इसका उत्तर क्या होगा? सही होगा 1935 के अधिनियम। बड़ी मुश्किल से इस प्रश्न का उत्तर मिला, पूरा भारत शासन अधिनियम 1935 डाउनलोड करना पड़ा, उसकी एक एक धारा को देखना पड़ा, तब जाकर इस प्रश्न का उत्तर मिला। चलिए आगे बढ़िए।
राज्य के नीति निदेशक तत्वों के संदर्भ में यह बढ़िया तैयारी करने वाले स्टूडेंट ऐसे प्रश्नों को करते हैं और उसमें बोनस ले लेते हैं। राज्य की नीति के निदेशक तत्वों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आप कक्षा में बने रहे, अंत में आपको यह भी बताएंगे कि इन प्रश्नों को आप कैसे हल कर सकते हैं, उसके लिए आपको क्या पढ़ना चाहिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अनुच्छेद 38 के अनुसार राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा, बिल्कुल बात सही है। अनुच्छेद उनचालीस क के अनुसार राज्य देश के पर्यावरण और संरक्षण और संवर्धन का और वन व वन्य जीवों की रक्षा के प्रयास करेंगे, ये इस बात का उल्लेख है अनुच्छेद 48 ए में, कैपिटल ए, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत इसको जोड़ा गया था। तो यह कथन आपका बिल्कुल गलत हो गया। अनुच्छेद उनचालीस क में इस बात का उल्लेख है कि स्त्री और पुरुष, स्त्री और पुरुष दोनों को आजीविका के समान साधन प्राप्त होने चाहिए, आजीविका के समान साधन प्राप्त होने चाहिए, इस बात का उल्लेख है अनुच्छेद उनचालीस क में, जबकि जो दे रखा है उसकी जगह अनुच्छेद 48 ए दे रखा होता, बिल्कुल उत्तर सही होता। अनुच्छेद इक्यावन एक के क में इस बात का उल्लेख है कि राज्य अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का प्रयास करेगा, बिल्कुल यह कथन आप लोगों के लिए सही है अनुच्छेद इक्यावन क में, बिल्कुल। तो एक और तीन, यानी कि ये इसका उत्तर क्या होना चाहिए आप लोगों के, सही होना चाहिए। पंचशील के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, तो सीधा सा इसका, इसका उत्तर हो जाएगा सामूहिक सुरक्षा की अवधारणा को स्वीकार नहीं किया गया, बाकी अखंडता, अनाक्रमण और अहस्तक्षेप ये तीनों इसके अंतर्गत है। 29 अप्रैल 1954 में पंचशील का समझौता चाउ एन लाई और पंडित जवाहरलाल नेहरू के बीच में हुआ था, जिसमें पांच सिद्धांत थे, इसलिए इसको पंचशील का सिद्धांत कहा जाता है। ये लीजिए लास्ट में एक और भयंकर प्रश्न, यूएनओ के चार्टर के संबंध में सूची एक और दो को मिलान कीजिए और सही बताइए। एक तरफ दे रखे हैं आपके अध्याय और एक तरफ दे रखे हैं यूएनओ के अंग। किस अंग में किसका प्रावधान है, इसका मतलब किस अध्याय में कौन सा प्रावधान है, किस संस्था का किस अंग का गठन है, उसके लिए आपको यूएनओ के अब सारे अध्याय भी याद करने पड़ेंगे। आप कहोगे सर संविधान के अनुच्छेद याद करें कि मानवाधिकार आयोग की धाराएं याद करें कि अनुच्छेद भारत शासन अधिनियम 1935 की धाराएं याद करें या फिर जो है यूएनओ की धाराएं याद करें। देखिए पढ़ना तो सब कुछ पड़ेगा, अब पढ़ने का तरीका बदलना पड़ेगा, परंपरागत तरीके से हटके नई स्मार्ट स्टडी करने की आवश्यकता है। प्रश्नों की प्रकृति को समझें, पेपर बनाने वाले की भावनाओं को समझें, वो किस प्रकार के प्रश्न दे रहे हैं उसके अनुसार ही हमें अध्ययन करने की आवश्यकता है। अब आप दो महीने, छह महीने या आठ महीने के किसी एग्जाम की तैयारी करके सीट नहीं निकाल सकते हैं। आपको कम से कम किसी एग्जाम की 10 से 12 महीने एकदम साइलेंट मोड पर रहकर तैयारी करने की आवश्यकता है, तब कहीं जाकर सफलता की संभावनाएं बनती है। तो देखिए सुरक्षा परिषद के संदर्भ में जो धारा है वो आप लोगों के है धारा पांच में। सदस्यता के संदर्भ में जो प्रावधान है वो है अध्याय दो में। धारा बोल रहा हूं, धाराएं काफी समय से बात कर रहे हैं। सुरक्षा परिषद का उल्लेख अध्याय पांच में है, सदस्यता का उल्लेख अध्याय जो है चार में है। आपको इन दोनों से उत्तर हो जाएगा क्या? देखिए दो चार दो चार, कोई कोई दिक्कत अब तक तो कुछ समाधान हुआ ही नहीं। ये भी चारों के उत्तर पता होने चाहिए, कितने विकल्प भी कितने नजदीक दिए जा रहे हैं। विवादों का शांतिपूर्ण निपटारा, इसका प्रावधान जो है तीन में ही है, और फिर आर्थिक और सामाजिक परिषद है दस में, तो इसका उत्तर हो जाएगा आप लोगों के एक, भाई एक सारे अध्याय याद करने पड़ेंगे। अगला लीजिए, एक और धारा का सामना कर दीजिए। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे, 1993 के निम्नलिखित में से कौन सी धारा राज्य आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति से संबंधित है? तो धारा जो 20 है इसमें इसके गठन का प्रावधान है। धारा जो 21 जो धारा है, 21 जो धारा है उसके अंतर्गत जो है, सॉरी 21 में जो है गठन का प्रावधान है, 21 में इसके गठन का प्रावधान है, 22 में इनकी नियुक्ति के संदर्भ में प्रावधान है, 22, तो इसका उत्तर तो आप लोगों के आ गया। 22 में राज्य आयोग के, आ, ये राज्य की बात कर रहा है क्योंकि दोनों के लिए अधिनियम एक ही है, अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति का प्रावधान 22 के अंतर्गत है। और 23 में त्यागपत्र है, 23 में कभी आपके काम आएंगे किसी एग्जाम में, त्यागपत्र है। और 24 में पदावधि है। देखिए जैसे राष्ट्रपति राज्यपाल की पदावधि, कार्यकाल, गठन, नियुक्ति अलग अलग आर्टिकल में होते हैं, उसी प्रकार से किसी आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों के भी उनका गठन है, नियुक्ति है, त्यागपत्र है, पदावधि, ये भी किसी न किसी धारा में इनको आप लोगों को याद करना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा सहकारी समिति, यह प्रश्न आप लोगों का होना चाहिए था, स्थापित की गई 97 अमेंडमेंट 2012, 2012 के तहत सहकारी समिति का प्रावधान किया गया। अनुच्छेद 19 में 20 का प्रावधान किया गया, नीति निदेशक तत्वों में भी इसका प्रावधान किया गया 43 के अंतर्गत, और जो है अलग से जो है भारतीय संविधान में भाग जो है नौ ख और अनुच्छेद नौ क का प्रावधान किया गया, और अनुच्छेद 243 में बहुत से आर्टिकल इसके अंतर्गत जोड़े गए थे, तीन जगह एक साथ इसमें संशोधन किया गया। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा हमारा मूल कर्तव्य अक्षर तो उल्लेखित नहीं, इसका मतलब मूल कर्तव्य आपको याद ही नहीं होने चाहिए, शब्द शब्द टू शब्द याद होने चाहिए। दूसरी बात, उनका क्रम भी आप लोगों को याद होना चाहिए। तो हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिरक्षण करें, ये छह नंबर है मूल कर्तव्य। सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करें और हिंसा से दूर रहें, ये नौ नंबर है। हम इसको ऐसे याद रखते हैं कि जहां भी हिंसा होती है वहां लोग नौ दो ग्यारह हो जाते हैं, तो नौ में हिंसा की बात है।
देश की रक्षा करे और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे, ये चार नंबर पॉइंट है, लेकिन इसका उल्लेख कहीं पर भी मूल कर्तव्यों में नहीं है, तो इसका आपके जो आंसर हो जाएगा जो कौन सा है, तीन। आइए अंतिम प्रश्नों की तरफ आगे बढ़ते हैं। यह प्रश्न भी आपका होना चाहिए कि सर्वोच्च न्यायालय ने किस वाद में राष्ट्रीय ध्वज को लहराने का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस एक के क के अधिक आ, आ, के भीतर दिया गया, तो यह आपका है भारत संघ बनाम नवीन जिंदल 2004 में निर्णय देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राष्ट्रीय ध्वज को लहराने का हम सबको अधिकार है, मूल अधिकार है। चलिए अब हम बात करते हैं कि इस प्रकार के प्रश्नों के उत्तर हम कहां से पढ़े। मुझे कहीं मेरी यदि किताब मिल रही है तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि इस प्रकार के प्रश्नों के उत्तरों को जानने के लिए आपको जरूरी है कि आप बैर एक्ट पढ़े, ओरिजिनल जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका अध्ययन करें। यह किताब अब आप लोगों के पास में होनी चाहिए। मुझे लग रहा है आपको दिखाई दे रहा, नहीं तो मैं थोड़ा नजदीक और दिखा देता हूं। कानून प्रकाशन प्रकाशक की है, इसके अलावा भी और भी बहुत सी आती है। बैर एक्ट आप इसको कह सकते हैं। संविधान का हूबहू अंग्रेजी और हिंदी दोनों में आप लिख लीजिए ताकि अंग्रेजी शब्दावली का भी ध्यान रहे और हिंदी में भी आप लोगों को ध्यान में रहे। यह किताब संविधान के ऐसे प्रश्नों का उत्तर देने के लिए ही है, इसके अलावा दूसरी कोई किताब नहीं मिलेगी आपको जिसमें ऐसे प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को मिलेंगे। और यदि आप राजनीति विज्ञान स्कूल लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे मोबाइल ऐप पॉलिटिकल एकेडमी को अवश्य डाउनलोड करें और हमारी डेमो कक्षाएं देखें, हमारे नोट कंटेंट की जो है क्वालिटी आप लोग देखें और हमसे जुड़ सकते हैं यदि आपको ठीक लगता है तो। इस प्रकार के भारतीय संविधान का अध्ययन भी हम उसके अंतर्गत करवाएंगे। हालांकि अभी कॉन्स्टिट्यूशन नहीं पढ़ा रहे हैं, लेकिन उसको समय लगेगा। लेकिन आपको यदि जानना है तो हमारे यूट्यूब चैनल पर उपराष्ट्रपति टॉपिक हमने पढ़ा रखा है आज से छह सात महीने पहले, लगभग नवंबर में, जब जगदीप धनखड़ भारत के उपराष्ट्रपति बने थे, उसके संदर्भ में एक घंटा और चालीस मिनट की वो कक्षा है। आप हमारे यूट्यूब चैनल से उपराष्ट्रपति की कक्षा को ढूंढे, उसको देखें। आपको इसी प्रकार के जैसे आपके प्रश्न आ रहे हैं उसी तरीके से हमने उन चीजों को बढ़ा रखा है। तो जुलाई अगस्त तक कॉन्स्टिट्यूशन भी हम अपने ऐप में करवाएंगे। आप वहां आकर भी भारतीय संविधान की कक्षाओं को देख सकते हैं, जान सकते हैं कि ऐसे प्रश्नों का उत्तर कैसे देखा जा सकता है। मुझसे मेरे मिलने वालों ने लगातार इस बात का निवेदन किया कि सर इन प्रश्नों का आप सॉल्यूशन लेकर आए। मैंने मेरी तरफ से बेहतर उत्तर देने की कोशिश की है। आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार, अभिनंदन। आप यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब अवश्य करें, शेयर करें और हमारा जो नीचे लिंक दे रखा है उससे हम Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं ताकि आपको पीडीएफ मिले। आप लोग हमारी व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, आप हमारे ऐप से जुड़ सकते हैं। सोशल मीडिया के प्रत्येक स्तर से आप हमसे जुड़कर आपकी तैयारी में हम जितना भी आपका सहयोग कर सकते हैं उसके लिए हम प्रयासरत रहेंगे। Thank you, thank you very much.